नवरात्रि से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Shraddha MH one को सब्सक्राइब करें। जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और मैं हूं मौलिका शर्मा। या देवी सर्वभूतेषु माँ सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। आज हम जिस देवी के विषय में आपको बताएंगे वो है माँ सिद्धिदात्री, रिद्धियां और सिद्धियां देने वाली। माँ का स्वरूप कैसा है, माँ को कौन सा रंग प्रिय है, माँ को भोग क्या लगाया जाए, और जैसा कि लगातार इस कार्यक्रम के जरिए हम आपको इन आठ दिनों में आपको बताएं कि महा उपाय क्या किए जा सकते हैं, और इससे जुड़ी तमाम जानकारियां लेकर आज फिर से हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। एक बार फिर से स्वागत करेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका। जय माता दी।
जय माता दी।
माँ सिद्धिदात्री के स्वरूप के विषय में आप हमें जल्दी से बताएं गुरुजी।
देखिए, माँ का ये वाला स्वरूप बहुत मन को भाने वाला है, क्योंकि अब आपके पास सिद्धियाँ आ गई हैं। और माँ सिद्धिदात्री की बात करते हैं तो ये कमल पुष्प पर आसीन है। इनके दाहिने हाथ की बात करते हैं तो दाहिने हाथ में चक्र और गदा। बाएं हाथ की बात करते हैं तो ऊपर वाला हाथ जो है बाएं में, उसमें है शंख और एक में कमल पुष्प, कमल पर आसीन है माँ का। ये आसन इनका बड़ा सुंदर है। और ये हैं सिद्धिदात्री। नवे दिन इनकी पूजा की जाती है। अब आपके पास नौ दिन की तपस्या का फल देने का समय है माँ का। इनका ये स्वरूप सभी देवताओं को भाता है। सभी देवता इनके स्वरूप की सदियों तक कामना करते हैं। ये रूप माँ का नवरात्रों में ही देखने को मिलता है। और नवरात्रों में सिद्धिदात्री का स्वरूप देखकर देवी देवता बा कहते हैं, बाजे बजाते हैं, हर्ष उल्लास के साथ फूल बरसाते हैं, समस्त गण। और ये स्वरूप अगर हम भी देख लेते हैं तो कहते हैं हमारा भी जीवन सफल होता है।
बहुत सुंदर। आज के दिन से जुड़ी कथा क्या है वो बताएं आप।
सिद्धिदात्री का तात्पर्य एक ये भी हुआ कि माँ का जो रूप है वो इतनी तपस्या, घोर तप, कठोर कहते हैं जिसको तप किया माने। आपने देखा होगा ब्रह्मचारिणी बनी, पहले दिन की अवस्था से जाए शैलपुत्री हुई पर्वतराज हिमालय के यहाँ, फिर उसके बाद ब्रह्मचारिणी बनी, चंद्रघंटा बनी, कुष्मांडा बनी, फिर उसके बाद स्कंद माता बनी, कात्यायनी बनी, फिर उसके बाद कालरात्रि। और माँ सिद्धिदात्री जब बनी है तो अर्धनारीश्वर हो गई महागौरी के बाद। कालरात्रि महागौरी हुई और उसके तुरंत बाद अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर का जब आपने देखेंगे तो माँ का जो स्वरूप है वो आधा स्वरूप नारी का है और आधा स्वरूप हमारे चंद्रमौली आशुतोष भगवान शिव का है। इस स्वरूप को देवता देखने के लिए तरसते हैं, युगों तक इंतजार करते हैं। ये युगों में मिलता है ये स्वरूप देखने को। और जब आपके पास अर्धनारीश्वर हो जाता है तो समझ लीजिए कि आपका कल्याण है, फिर आपका आवागमन के बंधनों से मुक्ति मिल जाती है। वो सभी सिद्धियां आपको प्राप्त हो जाएंगी। आठ सिद्धियां कही गई हैं, आठों सिद्धि मिलती है। और आठ सिद्धि क्या होती हैं? आठों सिद्धियों के नाम भी हैं, अहिमा, महिमा, गरिमा, ये सब वो सिद्धियां हैं। आठों पहर लाभ संतोषा, भगवान कृष्ण के उसमें तो अट्ठारह सिद्धियां बताई गई हैं। जो अट्ठारह भुजा वाली माँ हम पिछले दिनों आपको बता रहे थे, वो यही अट्ठारह भुजाएं हैं, वो अट्ठारह सिद्धियां कही गई हैं। और ये अब आप पहुँचे हैं मणिलोक। अब हम आपको मणिलोक का भी वर्णन बताएंगे, क्योंकि ये मणिलोक का वर्णन है। और अट्ठारह भुजा वाली माँ और अट्ठारह सिद्धियाँ सभी हाथों में कुछ ना कुछ है उनके। वो हमें क्या प्रदान करती हैं? वो हमें सुख शांति देती हैं इस मृत्यु लोक में, और उसके बाद मोक्ष का अधिकारी होता है और माँ के लोक का वासी होता है। ये मिलता है इन सिद्धियों से, तब उसका जीवन व्यक्ति का होता है सफल।
हम्म, माँ को भोग क्या लगाया जाए ये भी है बताएं।
आज के दिन माँ को बड़ा सुंदर भोग है, क्योंकि आज का दिन तो है हमारे पास धान का हलवा, यानी कि जो माँ को आप हलवा खिलाएं। यूँ तो आज का दिन का हलवा ही हलवा चल रहा है, अष्टमी के दिन से आज तक हलवा ही चल रहा है और हलवा ही दे रहे हैं। आपके पास खुद बनाया हुआ पीसा, कहते तो ये हैं कि गेहूं खुद भी पीस लो, उससे आटा बनाओ। शास्त्र कहते हैं उससे आटा बना लो, अपने हाथ का आटा बनाया हुआ हो, अपने हाथ की सूजी बनाई हुई हो, अपने हाथ की सूजी निकाली हुई हो माँ की, क्योंकि जो काम करें किसी से अपवित्र ना लें। सूजी, क्योंकि कभी-कभी सूजी में देखा हो कीड़े भी पड़ जाते हैं, तो उसको बिल्कुल आप ताज़ा बनाएं, ताज़ा निकलवा के लाएं, उसको कहीं से लें ना ऐसा, तो वो बिल्कुल शुद्ध अवस्था में होना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
आज के दिन बहुत ज़्यादा शुद्धि जरूरी है, क्योंकि सिद्धि आपको तभी मिलेगी जब आपकी मन बुद्धि शुद्ध होगी, तभी आपका वो भोग माँ ग्रहण करेगी। और आज का दिन आपका वचन से, मन से और कर्म से ये शुद्ध होना चाहिए, नहीं तो इस बात का मामला आपका ठीक नहीं है। आप भोग कराएं, ये भोग माँ को सबसे ज़्यादा प्रिय है।
जी गुरुजी, मैंने आपसे एक कार्यक्रम के दौरान पूछा था कि नौ रात्रियां ही क्यों, आज मैं आपसे पूछूंगी नौ दिन ही क्यों माँ के।
माँ के नौ दिन इसलिए हैं, माँ के चौबीस घंटे हैं। हमने कहा ना आपको आठों पहर लाभ संतोषा, आठों पहर हैं, आठ पहर हैं। वो आठ सिद्धियाँ आपको तभी तो मिली हैं, आठ पहर है ना आपके पास, तो आठों पहर हो गए आपके पास, दिन में और रात में बराबर हो गए। ये जो श्लोक है उनका मतलब यही है, क्योंकि आपकी जो अंतःकरण है वो शुद्ध करने का सबसे उपयुक्त समय है रात्रि, और दिन काल आपके पास है उपासना का, कर्म करने का। रात को कर्म क्या कर रहे हैं, सो रहे हैं ना रात को, या मंत्र कर रहे हैं।
बिल्कुल
अब आप ये नहीं है, एक रिटर्न एग्ज़ाम होता है, एक मौखिक एग्ज़ाम होता है, होता है ना, तब आपको वो पद मिलता है।
जी,
तो यहाँ पे आपके दोनों एग्ज़ाम हैं। रात्रि काल में आपकी साधना कितनी है और दिन में आपके कर्म कितने हैं। इसीलिए हम बार बार इस बात को कहते रहे, मन से वचन से मनसा वाचा कर्मणा। माँ की स्वरूप का वर्णन ठीक है, माँ वो प्रेरणा देगी आपको। आज कमल पुष्प पे है, गदा भी है माँ के पास, सुदर्शन चक्र भी है माँ के पास, चक्र है माँ का, और उसके बाद माँ के पास शंख भी है और कमल पुष्प भी है। तो आप साधक साध रहा है तभी तो अर्धनारीश्वर बना वो, अर्धनारीश्वर ऐसे नहीं बना। ये जो साधक का वो ध्यान है वो केंद्रित अब बहुत ऊपर उठ चुका है, अब वो समाधि प्रक्रिया से डूब चुका है, ईश्वर के प्रति उसकी जिज्ञासा जाग चुकी है, अब वो ब्रह्मलीन हो चुका है, अब वो पूर्णता महामाई जब उसमें समा चुकी है, शंकर जी से मिलन हो चुका है, ये है वो स्वरूप। और यही है पूरा व्याख्यान
हम्म।
कि आज के दिन, दिन क्यों और रात क्यों, दिन और रात आज बराबर है। आज आपके पास बंधन नहीं है, आज आपके पास समय का अभाव नहीं है। आप कहेंगे मेरे पे समय नहीं है, मैं अभाव है समय का, ऐसा नहीं है। आज आपने पूर्णता समर्पण कर दिया। जब आपको देखो, जब आपके पास सभी सिद्धियां हैं, सब संपन्नता है, तब आप सुरक्षित हैं। चाहे किसी काल की बात कर लो, चाहे आप द्वापर में चले जाओ, त्रेता में चले जाओ, दोनों कालों में चले, सतयुग में चले जाओ, भगवान राम के समय में भी सीता मैया ने भी देवी की उपासना करी थी। क्यों? भगवान राम को पाने के लिए, कृष्ण को पाने के लिए माँ कात्यायनी की उपासना करी थी। और उस समय तो जब लौट रही थी तो क्या कहा था? सुन सिय सत्य आशीष हमारी, पूजा ही होए कामना तुम्हारी, खसी माल मूरत मुस्काई।
जब हम वो प्रचलन वही है, वो प्रचलन वही है, ये दिन और रात बराबर है हमारे, क्योंकि हम भगवान पे, देवता पे माला चढ़ाते हैं और मालता माला नीचे सरके तो समझ लिए देवता हमें आशीर्वाद दे रहे, संकेत हैं ये।
हम्म, हम्म।
तो इसीलिए ये सब संकेत हैं हमारे पास। सीता मैया ने ये पूजा करी थी तो वो दिन और रात, यहाँ पर आप 24 घंटे, अब माँ ने ये नहीं देखा कि मैं रात रात में जाकर जाप करूँ, वो तो एक युगों तक जाप किया।
हम्म। बिल्कुल।
आपने युगों तक जाप करना होगा, आपने फिर दिन और रात नहीं देखने, फिर अपनी भूख और प्यास नहीं देखनी, अंधेरा और, और दिन नहीं देखना, ये दोनों बराबर हैं, समान हैं।
हम्म।
तब आपको वो सिद्धि मिलती है, तब आप सिद्धिदात्री के अधिकारी होते हैं दर्शन के। और सिद्धिदात्री आपकी कहाँ है?
जी।
सहस्त्र तो आपका खुल चुका, ब्रह्मांड आपका खुल चुका, अब आपको ज्ञान हो चुका, अब आप ज्ञानी हो चुके।
हम्म।
देवी का उपासक कभी दरिद्र नहीं होता, देवी का उपासक बलहीन नहीं होता, देवी का उपासक हमेशा धनवान होकर यश, कीर्ति, सम्मान का अधिकारी होता है और अपने परिवार को, अपने कुल को ताड़ देता है।
माँ सिद्धिदात्री से मिलता क्या है ये भी ज़रूर जानेंगे गुरुजी आपसे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से अंतराल का। इस खूबसूरत चर्चा के साथ हम पुनः हाजिर होते हैं।
Mom, noodles?
No junk food.
छी, करेला फिर से?
चश्मा नहीं लगेगा। और जानती हो, हरी सब्जियां खाने से स्किन अच्छी रहेगी और ब्रोकली से इम्यूनिटी। रोज रोज वेजिटेबल्स खाओगी तो हेल्दी रहोगी।
और मेरे बालों के लिए?
हेल्दी बाल बनेंगे हर रोज प्योर रूट्स शैम्पू लगाने से।
रोज?
हम्म।
अपने बालों को रोज दीजिए वीट और सोयाबीन के पोषण से भरा प्योर रूट्स प्रोटीन शैम्पू, जिससे बाल बने मजबूत, सुंदर और घने।
जय माता दी। इस छोटे से अंतराल के बाद एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और इससे जुड़ी तमाम जानकारियां हमें दे रहे हैं हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी को फिर से स्वागत करेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका, जय माता दी।
जय माता।
माँ सिद्धिदात्री किस प्रकार की शक्तियां देती हैं और व्यक्ति क्या पाया क्या खोया ये भी आप हमें बताएं।
देखिए, हमने कहा कि आठ सिद्धियां तो आपके पास हैं।
हम्म।
अब आठ सिद्धियों में अगर अट्ठारह सिद्धि भगवान कृष्ण के हिसाब से देखें तो 18 सिद्धि हैं और 18 भुजा वाली माँ है। हम कुछ सिद्धियों को आपको बताने का प्रयास करते हैं क्योंकि सभी तो हम आपको पूर्णता नहीं बता पाएंगे। देखिए, अगर हम बात करते हैं अहिमा, इसके बाद है प्राप्ति और महिमा। इसमें सिद्धि भी है, भावना भी है, इसमें सृष्टि भी है। इसमें एक हम आपको बताते हैं सृष्टि सबसे पहले। अब ये संसार जो बना हुआ है ये किसके ऊपर चल रहा है? इस संसार में अगर आपने अपने जीवन को यापन करना हो तो आपको अपनी भावनाओं को बहुत अच्छा रखना होगा, आपने अपनी गरिमा को बचा के रखना होगा, आपने अपने अंदर संस्कार अच्छे उत्पन्न करने होंगे। आपको अपनी महिमा ख्याति फैलाने के लिए, ये सब नाम है जो हम बोलते जा रहे हैं, आपको अपनी महिमा करने के, आप महिमा कैसे हो, आपने वो कर्म अच्छे करने होंगे। कर्म प्रधान विश्व रच राखा। भगवान कृष्ण ने जब ये बात बताई तो उन्होंने ये भी कह दिया कि योगा कर्मसु कौशलम, छठे और सातवें अध्याय में आपको सब गीता में बता दिया। आप ऐसा कर्म करो, ऐसा योग करो, ये सिद्धियों से मिलेगा हमें, महामाई की सिद्धियों से मिलेगा सारी। सिद्धिदात्री का तात्पर्य ये है कि आपको सब गुण संपन्न होना है, कैसे होना है, इनको अपनाना कैसे है आपने। जो कर्म करो वो जुड़ने के लिए कर्म करो, वो आप बिछड़ने के लिए कर्म नहीं करो। अब पहला इन्होंने सूत्र बताया मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य और अतिथि देवो भव। अब सबसे पहला गुरु मानो माँ को। माँ ने आपको वो गुण दिए। वो दत्तात्रेय भगवान जी के जो 24 गुरु बताए गए हैं उन गुरुओं को भी यहाँ पे वर्णन है 24 अवतारों में जैसे। तो आपने उनको सबको कैसे अपनाना है, पहला कर्म इन्होंने बता दिया कि आपने माँ को सर्वोपरि मानना है। जिसने जन्म दिया वही आप, उसका ऋण आप कभी नहीं चुका सकते। लाख यत्न करने के बाद वो पहला आपका है। आपने जो अपने बच्चों के अंदर संस्कार डालने हैं वो आपके पास, क्योंकि वो आने वाले कुल के आपके संचालक होंगे, वो आपके परिवार के, आपके कुटुंब के, आपके गोत्र के आगे क्या करते हैं क्या नहीं करते, ये वो होंगे जो आप चाहते हो। और उनके अंदर ऐसे संस्कार प्रविष्ट कराने हैं जो आपके हित के लिए हों, देश के कल्याण के लिए हों, आपका कीर्ति और यश फैलाएं। आप जब किसी को लेके आते हैं घर में, यानी कि आप शादी करते हैं तब आप किसी को लेके आते हैं तो उस कन्या को लेके आते हैं, आपका वो दायित्व पूरा बताया गया है।
ये आपके पास सारे पूरा परिवार को चलाने का एक जिम्मेदारी आपकी है, वो पूर्णता आपकी, आप उत्तरा उसके उत्तरदायी हैं।
हम्म।
आप दूसरे को ब्लेम नहीं कर सकते। एक उंगली ऐसे उठाते हैं तो बाकी उंगलियां आपके ऊपर हैं। आपकी आमदनी कम है, आपके पास रोजगार नहीं है, आपके पास विपत्ति है, आपके पास कष्ट है, आप बंधन में हैं, आप रोगी हैं, इसके जिम्मेदार आप स्वयं हैं। आप स्वयं जिम्मेदार हैं, क्योंकि रोग आपने उत्पन्न किया तो आपने बदपरहेजी करी होगी। आप धनवान नहीं हैं तो आपने बुद्धि का परख नहीं बहुत है, समय समय पर आपने बुद्धि की तीक्ष्णता को नहीं लाए, यानी कि आपने एजुकेशन में कमी करी होगी। इसलिए कहते हैं प्रथम जो है एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। बच्चों के अंदर वो संस्कार पिता ने डालने होंगे या माता ने डालने होंगे। माँ ने ही तो बताया ये नमक है, ये चीनी है, ये बिजली है, ये आग है, माँ ने बताना है ना। ये वो सिद्धियाँ का तात्पर्य हुआ आपके जीवन में वो मूल रूप आना। जब आप पूरे सहस्त्र तक खुल चुके हैं, अब आपकी एजुकेशन पूरी हो चुकी है, अब आप उसको गुणों को पहचानने की चेष्टा करें। ये नवरात्रे हैं।
हम्म।
आपकी काया को कल्प करना है, आपकी बुद्धि का विकास करना है, इसका मुझे सम्मान करना है, किसी का अपमान नहीं करना, किसी का निरादर नहीं करना, दूसरे की संपत्ति नहीं छीननी। वो धन माँ को पता होता है बच्चा मेरे घर में कौन सा धन लेके आया है, वो धन ही ना आने दो। एक मुकुट ही तो आया था, एक मुकुट आ गया था, उसके बाद से कलयुग प्रारंभ हो गया था।
बिल्कुल।
तो आप की माँ पहला गुरु इसलिए माना गया है। तो ये आपके पास पिता का कर्तव्य आपके पास क्या है? अगर आप पिता हैं तो बच्चा क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा, आपका कर्तव्य है। आप दादा हैं, नाना हैं, नानी हैं, इन तमाम प्रश्नों के उत्तर आपको यहाँ पर मिलेंगे और आप अपने जीवन को कैसे सुरक्षित करते हैं और इस जीवन को कैसे कायाकल्प करते हैं और अपने आने वाले कल को कैसे सुधार के जाते हैं ताकि बाद आपके आपका नाम और शोहरत और कीर्ति गाई जाए, लोग आपको याद करें।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल गुरुजी। माँ का प्रिय रंग कौन सा है ये भी आप हमें बताएं।
सुनहरा रंग बहुत प्रिय है। आज का दिन सुनहरा है, आज का दिन गोल्डन है। गोल्डन जब गोल्ड मिल गया तो समझ लो सोना मिल गया, तो सोना से बढ़िया कोई चीज़ नहीं लगती लोगों को।
जी। चीज़ नहीं होती जी। गुरु
हम ये कहना चाहेंगे कि स्वर्ण एक रंग है माँ को बड़ा प्रिय आज का दिन, क्योंकि माँ का पीताम्बर रूप है, माँ का पीताम्बर आज के दिन है, क्योंकि शंख उनके पास है, सुदर्शन चक्र उनके पास है और यहाँ तक कि गदा भी स्वर्ण का है। तो स्वर्ण रंग आज का माँ को बड़ा प्रिय है।
माँ को भोग क्या लगाया जाए गुरुजी?
आज के दिन का भोग है माँ को गाय के दूध के बने पदार्थ। आज के दिन मालपुए, आज के दिन मेवा मिष्ठान, आज के दिन खीर, आज के दिन माँ को जो खिलाया जाए फल, आज के दिन केले की फली, आज के दिन छप्पन भोग माँ को खोल दो। आज के दिन का सबसे बड़ा भंडारा है, क्योंकि आज वो सभी सिद्धियां आपको प्राप्त हो चुकी हैं, आप उन सिद्धियों के अधिकारी बन चुके हो। बस अर्थ आपकी जो मन है ना, वो वहीं केंद्रित होना चाहिए जहाँ माँ चाहती है। अब जाते जाते हम आपको मणिलोक के भी बिल्कुल दर्शन करा देते हैं। वो चवालीस परकोटे पार करने के बाद जब आप पहुँचते हैं तो वो बड़ा सुंदर दरबार सजा हुआ है। वो इतना बड़ा दरबार है कि आपने ब्रह्मा विष्णु महेश भी वहाँ बैठकर नतमस्तक रहते हैं। ये है वो सिद्धिदात्री जहाँ हम लेके चल रहे हैं आपको। उनकी अट्ठारह भुजाएं हैं, बहुत विशाल काय शरीर, सुनहरा रंग, तेज इतना तेज कि सूर्य की चमक भी कम लगे। सूर्य के हजारों सूर्य के बराबर भी वो प्रकाश नहीं हो सकता जो माँ का स्वरूप है देखने से। वहाँ पे कोई रोगी नहीं है, कोई दोष नहीं है, कोई कष्ट नहीं है, कोई बंधन नहीं है। ब्रह्मा विष्णु महेश भी माँ काली सरस्वती और लक्ष्मी को लेकर आते हैं जो हमारी सृष्टि का संचालन करती हैं। वो आदि और अंत हैं, वो प्रथम हैं, उनके अलावा कुछ नहीं है। वो है मणिलोक की वासी महामाई जगदम्बा। उनका उपासना, उनके चरण में नतमस्तक और आपकी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति करने वाली है। आप सभी ने हमारा ये प्रोग्राम देखा होगा और आपको हम बिल्कुल यही चाहेंगे कि उनके चरणों में आप भी अपना मत्था टेकें ताकि आपके भी मनोरथ पूर्ण कर सके और सभी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति भी माँ आपकी कर सके।
हम्म। जी, आज नौवां नवरात्रा है गुरुजी, आज के दिन से जुड़ा महा उपाय क्या किया जा सकता है वो भी आप बताएं।
आज के दिन सबसे सरल उपाय है कि आप जितने घर की महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, उनके चरण स्पर्श कीजिए, उनको कुछ ना कुछ भोग दीजिए, मिष्ठान दीजिए, गाय के बने दूध पदार्थ से कुछ भी निर्मित हो उनको भोग ला के दीजिए। हो सके तो आज के दिन उन्हें गोल्डन कलर का कुछ ना कुछ आभूषण, दर्शन कुछ भी जो दे सकते हैं, जो भी आप अच्छा लगे, दर्शनीय हो, देखने से सुंदर लगे, वो भेंट दीजिए।
हम्म।
परिवार में दीजिए, परिवार में नहीं तो किसी ब्राह्मणी को दीजिए, यथाशक्ति कम और ज़्यादा दीजिए। छोटी कन्या उसको पूरी पोशाक दीजिए, स्वर्ण का कुछ अवश्य दीजिए, सो कि ये आपका बैंक अकाउंट है, महामाई से आपका नाता है, वो नाता ही तो चाहती है और कुछ नहीं चाहती आपसे। आप दे के देखिए, आपकी संपत्ति बढ़ेगी, आपकी कीर्ति बढ़ेगी, आपका यश बढ़ेगा और आपकी ख्याति भी प्रसिद्ध होगी। आप दुखी नहीं होंगे। और माँ ये चाहती है कि कोई मेरा बालक दुखी ना हो। दुखी तब होते हैं जब हम बहुत दूर चले जाते हैं,
बिल्कुल।
बहुत दूर जब हम चले जाते हैं, जब हम उनके, जब भी माँ से दूर गया वो व्यक्ति हमेशा दुखी रहा है। पास रहकर तो हमेशा सुखी ही रहता है, क्योंकि आप जब दूर चले जाते हैं, शोहरत की बुलंदी तो एक पल का तमाशा है,
रहता है, बिल्कुल।
बहुत दूर चले जाते हैं शोहरत पाने के लिए, फिर वो एक पल का ही तमाशा रह जाती है। और माँ के पास रहो आओगे तो जीवन भर आपके काम आएगी। माँ कभी अपने बालक को दुखी नहीं देख सकती।
जी, निराश नहीं देख सकती।
निराशा तो आपसे कोसों दूर चली जाएगी, दरिद्रता तो कोसों दूर चली जाएगी। हमने कहा ना कि अगर हम मणिलोक चले गए तो दरिद्रता तो होगी ही नहीं। कौन कहता है कि जो मणिलोक का चिंतन करता है वो दुखी है? हमने तो कभी दुखी नहीं देखा। बसर्त वहाँ जाना चाहिए।
गुरुजी, बहुत खूबसूरत जानकारी इन नौ दिनों में आपने हमें और साथ ही साथ हमारे तमाम दर्शकों को दी है। तो आज की आपकी तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी।
जय माता दी।
आज के हमारे इस खास कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त। इन नौ दिनों में हमने आपके साथ माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों के विषय में बताया। जी हाँ, माँ दुर्गा के स्वरूप क्या है और साथ ही साथ उपाय क्या करके आप अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि ला सकते हैं। इससे जुड़ी तमाम जानकारियाँ हम लगातार समय-समय पर आपको देते रहेंगे। आज के इस खास कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त। हम फिर हाजिर होंगे कुछ और नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।